नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है shiksha culture में। आज इस वीडियो में हम MSP से रिलेटेड डिटेल्ड एनालिसिस करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं आखिर MSP क्या होता है। MSP का फुल फॉर्म होता है minimum support price, हिंदी में इसे न्यूनतम समर्थन मूल्य कहते हैं। सरकार किसान की फसल के लिए एक न्यूनतम मूल्य निर्धारित करती है जिसे MSP कहा जाता है। आज़ादी के बाद के शुरुआती दशकों में किसान इस बात को लेकर काफ़ी परेशान थे, अगर किसी फसल का बम्पर उत्पादन हो जाए तो उन्हें उसके अच्छे दाम नहीं मिल पाते थे। इस तरह से किसानों की लागत भी नहीं निकल पाती थी, जिस कारण वे आंदोलन करने लगे। इसके बाद तत्कालीन प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री ने 1 अगस्त 1964 को एल के झा के नेतृत्व में एक समिति बनाई, जिसका काम अनाजों की कीमत तय करना था। देश में MSP तय करने का काम कृषि लागत एवं मूल्य आयोग का है। इंग्लिश में इसे commission for agriculture cost and prices कहा जाता है। MSP कैसे तय की जाती है? इसके लिए आयोग अलग-अलग इलाकों में किसी खास फसल की प्रति हेक्टेयर लागत, खेती के दौरान आने वाले खर्च, सरकारी एजेंसियों की स्टोरेज क्षमता, वैश्विक बाजार में उस अनाज की मांग और उसकी उपलब्धता आदि मानकों के आंकड़े इकट्ठे करता है। इसके बाद सभी हितधारकों और विशेषज्ञों के सुझाव लिए जाते हैं। अंत में आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति इस पर अंतिम फैसला लेती है। फसल लागत निकालने के तीन फॉर्मूले होते हैं। इसमें से सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं ए टू फार्मूला। तो ए टू फार्मूले में किसान की ओर से किया गया सभी तरह का भुगतान, चाहे वो कैश में हो या फिर किसी वस्तु जैसे बीज, खाद, कीटनाशक, मजदूरों की मजदूरी, ईंधन, सिंचाई का खर्च भी ए टू फार्मूले के अंतर्गत जोड़ा जाता है। अब सेकंड फार्मूले की हम बात करते हैं। इसमें A two plus F L, F L मतलब फैमिली लेबर। इनमें ए टू के अलावा परिवार के सदस्यों द्वारा खेती में की गई मेहनत का मेहनताना भी जोड़ा जाता है। अब नेक्स्ट बात करते हैं कॉम्प्रिहेंसिव कॉस्ट, इसे सी टू कहा जाता है। कॉस्ट जानने का यह फॉर्मूला किसानों के लिए सबसे अच्छा माना जाता है। इसमें उस ज़मीन की कीमत, इंफ्रास्ट्रक्चर कॉस्ट भी जोड़ी जाती है जिसमें फसल उगाई गई है। इसमें ज़मीन का किराया व ज़मीन तथा खेतीबाड़ी के काम में लगी स्थायी पूंजी पर ब्याज को भी शामिल किया जाता है। इसमें कुल कृषि पूंजी पर लगने वाला ब्याज भी शामिल किया जाता है। तो स्वामीनाथन आयोग की सिफारिश को उसकी मूल भावना के साथ लागू नहीं किया गया। किसानों को सी टू प्लस पचास प्रतिशत लाभ के फॉर्मूले से MSP देने की ज़रूरत है, जिसमें खाद, पानी, बीज, दवा, मशीन की मरम्मत और उसके पारिवारिक श्रम आदि की लागत जुड़ती है।
किसानों के जीवन को बेहतर बनाने के लिए विशेषज्ञों ने कुछ सुझाव दिए हैं, चलिए उन पर चर्चा करते हैं। सरकार को एमआरपी की तरह एमएसपी को भी कानूनी मान्यता दिलानी चाहिए, क्योंकि अगर देश में एक चिप्स का पैकेट या कोल्ड ड्रिंक की बोतल एमआरपी पर बिक सकती है तो उद्योगपतियों तक एक तय मुनाफा पहुंच सकता है, तो फिर किसानों की फसल की कीमत फिक्स क्यों नहीं की जा सकती। इसके अलावा किसानों को अच्छी क्वालिटी के बीज कम दामों पर उपलब्ध कराए जाएं। गांव में किसानों की मदद के लिए विलेज नॉलेज सेंटर या ज्ञान चौपाल बनाई जाएं। महिला किसानों के लिए क्रेडिट कार्ड जारी किए जाएं। किसानों के लिए कृषि जोखिम फंड बनाया जाए ताकि प्राकृतिक आपदाओं के आने पर किसानों को मदद मिल सके। मैं आशा करता हूं आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय Bharat. Thanks for watching, have a great day.